Hi everyone, hope you are doing good with your preparation. आज हम साइंस एंड टेक्नोलॉजी का एक बहुत ही hot and current topic study करेंगे, gene editing and, uh, genetically modified crops in India. तो gene editing क्या टेक्नोलॉजी होती है, ये किस तरीके से परफॉर्म की जाती है और जीन्स का पहले तो क्या मतलब होता है, and then genetically modified crops क्या चीज़ होती हैं और इंडिया में कौन-कौन सी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स इंट्रोड्यूस की गई हैं। This lecture is presented to you by me, Priyadarshana Jain. At the end of the lecture, we will see some questions on this topic which appeared in UPSC prelim examination in past 3-4 years. So let's see first what is a DNA and genes. देखिए, एक मॉलिक्यूल होता है हमारी बॉडी के अंदर जो कि न्यूक्लियस जो होते हैं, सेल्स होते हैं, बॉडी, जो भी ह्यूमन बॉडी होती है, लिविंग बीइंग की बॉडी होती है, प्लांट्स की बॉडी होती है, उनके अंदर सेल्स होते हैं। सेल्स के अंदर एक न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर डीएनए पाया जाता है। डीएनए जो है इसका फुल फॉर्म होता है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। ये एक्चुअली एक प्रकार का एसिड है, इसका इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है, हेलिकल स्ट्रक्चर होता है और ये इंस्ट्रक्ट करता है हमारी बॉडी को कि कैसे डेवलप करना है और कैसे फंक्शन करना है। तो जो सेल है, सेल के अंदर एक न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस जो है वो सेल का ब्रेन है और उस ब्रेन को ये बताना होता है कि आपको कैसे फंक्शन करना है और आपको इस पर्टिकुलर बॉडी को, इन अलग-अलग सेल्स को कैसे डेवलप करना है। तो that will be done through DNA. ये जो डीएनए होते हैं ये बने होते हैं न्यूक्लियोटाइड से और ऐसे चार तरह के न्यूक्लियोटाइड होते हैं, एडेनाइन, थाइमाइन, सिस्टोसिन एंड गुआनाइन। ये जो चार न्यूक्लियोटाइड्स हैं, बस इन चारों से ही डीएनए बनता है, कोई पांचवी चीज़ वहाँ पर नहीं होती है। इनको रिप्रेजेंट करने के लिए इनके फर्स्ट लेटर को यूज़ किया जाता है ए टी सी जी, और ये न्यूक्लियोटाइड्स आपस में एक दूसरे को टाइटली होल्ड करते हैं और ये बैकबोन बनाते हैं फॉस्फेट और डीऑक्सीराइबोस से मिलाकर। The nucleotides are sometimes referred to as bases और इन्हीं को बेसेस कहा जाता है। तो A base, T base, C base, G base, इस तरीके से ये डिफाइन होते हैं। हमारी बॉडी के अंदर 210 प्रकार की अलग-अलग सेल्स होती हैं। हर एक सेल का अपना एक फंक्शन होता है। For example blood cells, bone cells, teeth cells. तो ये सब सेल्स जो हैं ये डेवलप होती हैं और ये हमारी बॉडी को डेवलप करती हैं। अब इन सेल्स को ये पता चलना चाहिए कि ये डेवलपमेंट होना कैसे है, तो कौन इन्हें बताएगा कि what you have to do. तो इन सेल का जो ब्रेन है न्यूक्लियस, उसके अंदर एक डीएनए नाम की चीज़ होती है और वो डीएनए एक कोड लिखता है। जिस तरीके से हम कंप्यूटर के अंदर प्रोग्रामिंग लिखते हैं फिर वो प्रोग्रामिंग हार्डवेयर को बताती है कि क्या फंक्शन करना है, वैसे ही हम समझ सकते हैं कि जो सेल होती है वो एक हार्डवेयर होता है और जो डीएनए है वो एक प्रोग्राम कोड है। तो डीएनए के अंदर कुछ अल्फ़ाबेट्स लिखे हैं, ये जो हमने देखे A T C T G A, इनके कुछ कोड्स लिखे होते हैं। तो ये जो कोड है, ये कोड उसको बताते हैं कि अपनी लैंग्वेज में कि how you have to develop. तो ये तीन-तीन के फॉर्म में होते हैं, तीन-तीन लेटर एक साथ लिखे जाते हैं, इनको कोडॉन कहा जाता है। जैसे हम बुक्स के अंदर लेटर्स लिखते हैं और उनको कोई मीनिंग होता है, हम इसे वैसा ही समझ सकते हैं।
ये हालांकि फोर लेटर यूज़ किए जाते हैं, लेकिन ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन जब बनता है और ये चेन इतनी लंबी हो सकती है कि अगर हम अपनी बॉडी के, एक ह्यूमन बीइंग अपनी बॉडी के सारे इस तरीके के डीएनए की चेन बनाएगा, तो अगर हम अपने हाथ से आ, मतलब इसका स्टार्ट करेंगे बनाना चेन, तो ये सन तक पहुंच जाएगी, इतनी लंबी चेन ये बनेगी, ऐसा साइंटिस्ट का मानना है। अब देखिए डीएनए हमें समझ में आ गया क्या होता है, जीन्स क्या चीज़ होती है। ये जो डीएनए होते हैं इनके अंदर एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होते हैं, मतलब इनका एक पर्टिकुलर सेक्शन वो जीन कहलाता है। तो जो जीन होते हैं वो बेसिकली क्या करते हैं, एक प्रोटीन बनाते हैं, और ये प्रोटीन जो है सेल यूज करती हैं अपनी डेवलपमेंट और ग्रोथ के लिए। तो जीन्स जिसे हम कह सकते हैं कि बुक्स हैं जो हमारे पर्सनल फैमिली कैरेक्टर्स को डिफाइन करते हैं, और जो भी हमारे फैमिली कैरेक्टर्स हैं उनकी कोडिंग इन जीन्स के द्वारा की जाती है। और ये जो जीन्स होते हैं ये एक स्पेगेटी लाइक स्ट्रक्चर्स के ऊपर पाए जाते हैं और उस स्ट्रक्चर को क्रोमोसोम कहते हैं। क्रोमोसोम हमेशा पेयर में होते हैं, जीन्स भी हमेशा पेयर में पाए जाते हैं। जो डीएनए मॉलिक्यूल होता है उसका ऐसा डबल हेलिकल शेप होता है, हमने अभी देखा था सारे जो डीएनए होते हैं वो आपस में एक दूसरे को होल्ड करके रखते हैं, बहुत टाइटली होल्ड करके रखते हैं। Only certain set of nucleotides can fit together. जो हमने चार न्यूक्लियोटाइड्स देखे ए टी सी जी, उनमें जो कुछ ही सेट है जो एक दूसरे के साथ फिट होते हैं। तो ये एक पजल की तरह है, जैसे हम एक पजल देखते हैं उसमें एक पीस दूसरे पीस पे फिक्स होता है तो उसमें कोई तीसरा सेट वहां पर नहीं लग सकता। वैसे ही यहाँ पर ए और टी कनेक्ट होते हैं और जी और सी कनेक्ट होते हैं। तो इस तरीके से ये सारा जो है स्ट्रक्चर चलता है। क्रोमोसोम्स जैसे है हमने अभी बताया कि दो सेट्स के अंदर पाए जाते हैं, सेट्स ऑफ टू में पाए जाते हैं। वैसे ही जीन्स भी जो हैं हमेशा दो के सेट में ही पाए जाते हैं, टू के सेट्स में से जीन्स आते हैं। अब न्यूक्लियस की अगर बात करें तो न्यूक्लियस जो है वो क्या है, तो न्यूक्लियस सेल का ब्रेन है, मैंने बताया। न्यूक्लियस जो है वो सेल को बताता है सब कुछ कि करना क्या है। और इस न्यूक्लियस के अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें पाई जाती हैं, एक है क्रोमोसोम्स और दूसरे हैं जीन्स। और फिर ये क्रोमोसोम और जीन्स किस चीज़ से बने होते हैं, तो उस चीज़ का नाम डीएनए होता है। तो this is the way we conclude this DNA, genes, chromosomes and nucleus. अब ऐसी क्या चीज़ है जो हमें डिफरेंट बनाती है, तो ये डीएनए की सीक्वेंसिंग होती है इस तरीके से, और ये हमें एक दूसरे से अलग बनाती है, डीएनए की चेन्स होती हैं। अब क्रोमोसोम जो है that is a package for carrying the DNA in the cells. तो हम ये जो डीएनए है इनको सेल्स के अंदर कैरी करने के लिए एक पैकेज यूज करते हैं, उसी पैकेज को हम यहाँ पर क्रोमोसोम कह रहे हैं। फिर एक जीनोम नाम की चीज़ होती है। जीनोम का मतलब होता है कि जितने भी जीन्स बॉडी के अंदर है एक ऑर्गेनिज्म की, जैसे ह्यूमन बींग है, तो जितने भी जीन्स पॉसिबल है ह्यूमन बींग की बॉडी में उन सबका सेट बना लिया जाए तो उसे हम कहेंगे जीनोम, जीनोम सेट।
और फिर अगर इन जीन्स के अंदर कहीं कोई भी डिफॉर्मेशन पाया गया तो उसे कहा जाता है mutation, mutation of the genes. और इसी म्यूटेशन की वजह से जेनेटिक बीमारियां होती है। जेनेटिक इंजीनियरिंग चीज़ होती है जब किसी ऑर्गेनिज्म के जीन्स को चेंज करके वहां पर कोई चेंज करने की कोशिश की जाए और उसके जीनोम से कुछ डिलीट करके कुछ ऐड कर दिया जाए तो उस ऑर्गेनिज्म के कैरेक्टरिस्टिक ट्रेट्स बदल जाएंगे और उसी चीज़ को जेनेटिक इंजीनियरिंग कहते हैं। एक ऑर्गेनिज्म जीन के जितने अलग अलग फॉर्म पजेस कर सकता है उनको एलीली कहा जाता है, A double L E L E, allele. तो इस तरीके से ये टर्मिनोलॉजीज हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर यूज़ की जाती है। देखिए एक और टर्म आती है gene editing. Gene editing क्या चीज़ होती है? जब भी किसी ऑर्गेनिज्म के डीएनए में कोई डिफेक्टेड जीन पाया जाता है, तो जैसे ये यहाँ पर दिखाया गया है, ये डीएनए है का सीक्वेंस है और ये एक डिफेक्टेड जीन है। तो अगर वहाँ पर कोई डिफेक्टेड जीन होता है तो उस जीन को हटा करके वहाँ पर एक हेल्दी जीन लगा दिया जाता है और इसी चीज़ को gene editing कहा जाता है। इसके अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है उसको ऐड किया जा सकता है, रिमूव किया जा सकता है, अल्टर किया जा सकता है at particular locations in the genome. तो जो पूरी सीक्वेंस है जीनोम की उसके अंदर उसको प्रोसेस किया जाता है। अब इस जीनोम एडिटिंग के लिए बहुत सारी techniques यूज की जाती है। उसमें एक अभी नई टेक्निक है, लेटेस्ट टेक्निक, जिसका नाम है CRISPR Cas nine. CRISPR Cas nine जो है उसके इन्वेंशन के बाद साइंटिस्ट लोग जो है they are very happy because ये टेक्निक जो है बहुत ही चीप टेक्निक है और ये टेक्निक फास्ट है और एक्यूरेटी एक्यूरेसी से रिजल्ट देती है। तो इसकी एक्यूरेसी, इसकी स्पीड और इसकी प्राइस कम होने की वजह से ये टेक्निक बहुत ज़्यादा जो है फेमस हुई है। और इस टेक्निक का मीनिंग क्या है? बेसिकली क्रिस्पर का मतलब होता है clustered regularly interspaced short palindromic repeats. और जो ये है कैस नाइन, इस ये होता है Casper CRISPR associated protein nine. ये एक्चुअली मॉलिक्यूलर सीजर की तरह काम करते हैं, जहाँ पर भी जीन के अंदर चेंज करना है पहले उसको आइडेंटिफाई करेंगे, फिर उसको वहाँ से कैंची लगा के उसको कट लगा देंगे। तो इसे कहते हैं जीन साइलेंसिंग। उस पर्टिकुलर जीन को साइलेंस कर दिया जाता है और ये जो जीन साइलेंसिंग है ये इस टेक्निक के द्वारा क्रिस्पर कैस नाइन के द्वारा कंडक्ट की जाती है। Gene editing की एप्लीकेशन होती है जेनेटिक डिसीजेस को समझने के लिए, जेनेटिक डिसऑर्डर्स जैसे कि for example fibrosis, haemophilia, sickle cell anaemia, इन सबको अंडरस्टैंड करने में हेल्प मिलती है। और कुछ कॉम्प्लेक्स डिसीजेस जैसे कि cancer, heart diseases, HIV, इनके ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन में भी gene editing जो है अपना रोल प्ले कर सकती है। Gene editing use की जाती है ट्रांसजेनिक्स क्रिएट करने। जब ऑर्गेनिज्म का जेनेटिक मेकअप चेंज कर दिया जाता है उसे ट्रांसजेनिक कहते हैं। अगर किसी ऑर्गेनिज्म में कोई डिजायरेबल ट्रेट्स की ज़रूरत होती है तो ट्रांसजेनिक उसे बनाया जाता है। For एग्जांपल कॉटन, तो जो कॉटन है उसकी फसल को बहुत सारे पेस्ट खा जाते थे और उस पेस्ट के खाने की वजह से फसल ख़राब हो जाती थी, तो इसलिए बीटी कॉटन बनाया गया उसे पेस्ट रेजिस्टेंट बनाया गया तो अब कोई भी पेस्ट जो है उसे ख़राब नहीं कर सकता। तो इस तरीके से उसके ट्रेट्स को चेंज करने के लिए इस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। जीन रिलेटेड अगर कोई बीमारी होती है, कोई डिसऑर्डर होते हैं, तो उनको हील करके हेल्दियर चिल्ड्रन को जन्म देने में भी इस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा सकता है। और डिज़ाइनर बेबीज़ क्रिएट करने में, जैसे for example if you want your child to have blue eyes, तो वो जो ब्लू आइज़ के जीन्स होते हैं, जो ट्रेट्स होते हैं, वो उसके जीन में डाले जा सकते हैं, एडिट किए जा सकते हैं, and that way we can have designer babies. तो इस तरीके से gene editing टेक्नोलॉजी के वास्ट यूजेस हैं। किस तरीके से ये टेक्नोलॉजी कंडक्ट की जाती है क्रिस्पर कैस नाइन, तो ये फाइंड एंड रिप्लेस इसे कहा जाता है। सबसे पहले यहाँ पर एक सेल होगा which is transfected with an enzyme complex containing एक गाइड मॉलिक्यूल होता है। ये गाइड मॉलिक्यूल जो होता है ये सर्च करने का काम करता है कि वो कौन सा मॉलिक्यूल है जो डिफेक्टेड है, उसे सर्च किया जाता है। हेल्दी डीएनए कॉपी एक मॉलिक्यूल रहेगा ये वाला, जो कि रिप्लेस करेगा हेल्दी डीएनए। और फिर एक होगा डीएनए कटिंग एंजाइम, तो ये जो एंजाइम है ये कैंची की तरह काम करेगा और ये यहाँ पे कट लगाएगा। कट लगा के ये जो डिफेक्टिव डीएनए का स्ट्रैंड है उसे निकाल करके हेल्दी डीएनए का स्ट्रैंड वहाँ पे लगा देगा। तो इस तरीके से ये डीएनए एडिटिंग जो है वो कंडक्ट की जाती है। अब देखते हैं जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स क्या चीज़ होती है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एक डेफिनेशन दी है इसकी जीएमओ की। ये जो डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डेफिनेशन है। This can be used to write answers in main examination as it is. तो ये डेफिनेशन ये कहती है कि जब भी कोई ऑर्गेनिज्म जैसे कि प्लांट्स एनिमल्स हैं उनके अंदर अगर जेनेटिक मटेरियल को अल्टर किया जाए तो और उस अल्टरेशन को नेचुरली नहीं किया जाए, किसी रिकॉम्बिनेशन टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाए, तो उसे हम जीएमओ कहते हैं। और इस टेक्नोलॉजी को modern biotechnology, gene technology, recombinant DNA technology, genetic engineering ऐसे अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो this is the way GMOs are created. और ये जो प्लांट्स होते हैं जीएमओ के, ये लेबोरेटरी के अंदर मॉडिफाई किए जाते हैं, वहाँ से उनके अंदर डिजायरेबल ट्रेट्स डाले जाते हैं और फिर उसके बाद फील्ड में उनको ट्रांसप्लांट किया जाता है। The enhancement of the trade has, uh, traits has traditionally been undertaken through breeding. पहले क्रॉस ब्रीडिंग करके, जैसे कि अगर दो अलग-अलग स्पीशीज है तो for एग्जांपल टोमेटो हमने ले लिया, तो एक टोमेटो है जिसके अंदर रेड कलर प्रोमिनेंट है और एक, अ, दूसरा टोमेटो का, अ, प्लांट है उसके अंदर जो है टोमेटो की शेल लाइफ बहुत फास्ट होती है, तो हम दोनों की क्रॉस ब्रीडिंग कर देंगे तो जो नया टोमेटो वहाँ से जन्म लेगा उसका कलर भी फास्ट रहेगा और उसके अंदर शेल लाइफ भी बहुत फास्ट होगी। लेकिन ये जो techniques होती हैं ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग होती है, बहुत स्लो techniques होती हैं और इनमें एक्यूरेट रिजल्ट भी कई बार नहीं आते, फसल पूरी डिस्ट्रॉय हो जाती है हाइब्रिड की वजह से। तो इसलिए जेनेटिकली मॉडिफाइड जो, अ, क-, अगर हम इस टोमेटो के जीन्स को ही चेंज कर देंगे, अगर टोमेटो के पे-, जो भी प्लांट है उसके न्यूक्लियस के अंदर जो जीन है उस जीन के अंदर हम ऐसा दूसरा जीन डाल देंगे तो फिर वो उसकी पूरी जनरेशन्स में आ जाएगा। तो फिर कभी भी आपको जो है नए सिरे से फिर से हाइब्रिड्स बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और उसकी एक्यूरेसी हमेशा ज़्यादा रहेगी। इसलिए जीएमओज जो हैं उनको हाइब्रिड्स के ऊपर जो है स्थान मिला है।
जेनेटिक इंजीनियरिंग जो है वहाँ से आप ऐसे प्लांट्स क्रिएट कर सकते हो जिनमें वो डिजायर्ड ट्रेट्स हो जो आप उनके अंदर चाहते हो। तो ये जो है ये सिर्फ एक प्लांट से दूसरे प्लांट पे ट्रांसफ़र नहीं होते, नॉन प्लांट ऑर्गेनिज्म से भी, अ, ट्रेट्स ट्रांसफ़र होते हैं। For एग्जांपल बैक्टीरिया। तो जो बीटी कॉटन है, अभी हम देखेंगे बीटी कॉटन, बीटी कॉटन के अंदर बैक्टीरिया के ही जीन्स ट्रांसप्लांट किए जाते हैं ट्री के अंदर। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि हमको जीएम टेक्नोलॉजी की ज़रूरत क्यों है, why do we need this genetically modified technology at all. क्योंकि फूड सिक्योरिटी जो है वर्ल्ड की पॉपुलेशन की वो खतरे में है। सेवन बिलियन से भी पॉपुलेशन जो है धीरे धीरे ग्रो कर, की जा रही है और इसकी, अ, ग्रोइंग पॉपुलेशन की डिमांड है कि एग्रीकल्चर जो है उसकी ग्रोथ रेट तीन परसेंट हो, लेकिन एग्रीकल्चर की ग्रोथ रेट टू परसेंट से आगे बढ़ नहीं पा रही है। और हमको ऐसे प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है जो कि हमें ज़्यादा बेनिफिट दे, लोअर प्राइसेस पे अवेलेबल हो और ईजीली अवेलेबल हो। तो इस ग्रोइंग फूड डिमांड को मीट करने के लिए हमको प्रोडक्शंस बढ़ाने पड़ेंगे और इस तरीके के जीएम टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम प्रोडक्शंस बना सकते हैं। जो लैंड रिसोर्स होते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस आ जाता है इन्फेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, हर्बिसाइड्स का यूज़ करने की वजह से, और इस यूज़ को अगर रिड्यूस करना है तो we have to bring GMO technology in the front. Twenty seven percent of the world's under nourished people proudly are Indians. Urgent need to feed those hungry mouths. तो आप सोचिए दुनिया के ट्वेंटी सेवन परसेंट अंडर नरिश्ड लोग इंडिया में रहते हैं। So we have to look for that. और ये जो हंगरनेस है इसको हमें हटाना है, तो इसको हटाने के लिए फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करना पड़ेगा, जिसके लिए जीएम टेक्नोलॉजी जो है वो बूंद साबित हो सकती है। तो ये जो वर्ल्ड मैप है, इस वर्ल्ड मैप में आपको दिखाई दे रहा है कि वो सारी कंट्रीज जहाँ पर कि GM Crops कल्टीवेट की जाती हैं। तो you can see here, uh, what are the countries जहाँ पर GM Crops प्रेजेंटली कल्टीवेट की जा रही है। North America, South America, then Australia, then India, South Africa, then China, then Europe का कुछ पार्ट है। इतनी सारी जगहों पर GM Crops जो हैं ऑलरेडी अपना अस्तित्व बना चुकी हैं। अब सवाल ये उठता है कि इस तरीके से जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स अच्छे होते हैं या बुरे होते हैं। तो सबसे पहले तो इनके बेनिफिट्स देख लेते हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स ये प्रोवाइड करते हैं। पेस्ट रेजिस्टेंट क्रॉप्स डेवलप करना पॉसिबल हो सकता है, हर्बिसाइड रेजिस्टेंस क्रॉप डेवलप हो सकती है, डिजीज रेजिस्टेंट जिसे हम कहते हैं वायरस और बैक्टीरिया से इन्फेक्शन लग जाते हैं प्लांट्स को, तो इनसे रेजिस्टेंस डेवलप हो सकती है, कोल्ड टॉलरेंस हो सकती है, हीट टॉलरेंस हो सकती है, ड्रॉट टॉलरेंस डेवलप की जा सकती है प्लांट के अंदर अगर उसके उस जीन को चेंज कर दिया जाए जो जीन ड्रॉट, अ, टॉलरेट नहीं कर पाता। और फिर सैलिनिटी टॉलरेंस, जैसे कि, अ, डेजर्ट एरिया में जाएंगे तो वहाँ सैलिनिटी बढ़ेगी सॉइल की, तो वहाँ पर, अ, सैलिनिटी टॉलरेंस की ज़रूरत है। क्वालिटी इंप्रूवमेंट हो जाएगी, प्रोटीन और ऑयल जैसे कंटेंट्स को इंक्रीज करना पॉसिबल है, increased nutrition, vitamins, micro, uh, elements, macronutrients, इन सबको बढ़ाना पॉसिबल है। A decrease use of pesticide and insecticide will follow, a reduced green house gas emissions finally reduce global warming. तो इस तरीके से जो ग्रीन हाउस गैसेस का इफेक्ट रिड्यूस होगा, इमिशन रिड्यूस होगा, तो ग्लोबल वार्मिंग को भी रिड्यूस करने में हमें जो है वो सफलता मिल जाएगी। तो यहाँ पे आप पिक्चर देखिए, ये एक कंपैरिजन है ड्रॉट रेजिस्टेंट कॉर्न जो है वो इधर उगाए जा रहे हैं और ये है, अ, नॉर्मल जो कॉर्न है, तो ये इस तरीके से ड्रॉट की वजह से सूख जाता है और ये सूखता नहीं है राइट हैंड वाला। तो this is the way the GM crops have benefited the human society and specially the farmer. अब इसमें कुछ कंसर्न्स भी हैं, स्पेशली अगर जीन्स का ट्रांसफ़र इस तरीके से होए कि एलर्जेनिक ऑर्गेनिज्म और नॉन एलर्जेनिक ऑर्गेनिज्म के बीच में कुछ ट्रांसफ़र हो जाए तो फिर वहाँ पर जो है एलर्जेनिक ऑर्गेनिजम्स जो है वो जन्म लेंगे। बट इस तरीके के कोई प्रमाण नहीं मिले हैं कि एलर्जेनिक का कोई इशू हो, तो ये इशू जो है अपने आप में खारिज हो जाता है। फिर एक चीज़ होती है, जब भी जीएम फूड जो है वो हम खाएंगे तो हमारी बॉडी के सेल में जाएगा, वहाँ से जीन्स ट्रांसफ़र होगा, बैक्टीरिया के जीन्स हमारे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, अ, ट्रैक्ट के अंदर जाएंगे और वो जो है एक, अ, जेनेटिक मटेरियल वहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं जो कि ह्यूमन को टॉक्सिकली इफेक्ट करे। तो इस तरीके के जो प्रेडिक्शन है इनको खारिज किया गया है, क्योंकि जितनी भी कंट्रीज़ में अभी ये सब हो रहा है वहाँ पर ऐसा कुछ भी देखा नहीं गया, जीन ट्रांसफ़र के कोई इशू नहीं है, एलर्जेनिक्स के कोई इशू नहीं है। तो, अ, हम ये मान के चलते हैं कि ये सारे इश्यूज जो हैं GM Crops के इंडिया में भी नहीं आएंगे। कुछ पोटेंशियल कॉन्सिक्वेंसेस एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा सकती है, जीन एक्सप्रेशन के अंदर चेंज आ सकता है, चूँकि आप जीन के अंदर म्यूटेशन कर रहे हो, you never know कि जो नॉन जीएम वीड्स हैं, पेस्ट है, पैथोजेंस हैं, उनके ऊपर इसका क्या इफेक्ट होगा, तो कुछ अनइंटेंडेड इफेक्ट्स वहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। फिर, अ, अगर हम देखें कि टॉक्सिक सब्सटेंसेस अगर इंट्रोड्यूस हुए तो जो नॉन टारगेट ऑर्गेनिजम्स हैं उनको इन्फेक्ट कर सकते हैं। बायोसेफ्टी और जो जीन हमने स्टे-, अ, इंसर्ट किया है उसकी स्टेबिलिटी भी क्वेश्चन में है कि वो कब तक स्टेबल रहेगा। अ, चूँकि इस तरीके के रिजल्ट्स अगर कुछ भी अपे-, अ, हु-, अपीयर हुए, बायोडाइवर्सिटी अगर, अ, अफेक्ट हो गई, सॉइल अगर अफेक्ट हो गई, ग्राउंड वाटर पे अगर इम्पैक्ट आ गया, तो ये सब जो भी रहेगा ये इरिवर्सिबल होगा, इसको हम चेंज नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जीन्स में जब इम्पैक्ट आते हैं तो वो सालों साल चलते हैं, वो सदियों तक चलते हैं and you can not revert them. तो ये जो चीज़ है ये अपने आप में बहुत रिस्की है। और जो लोकल वेराइटीज़ होंगी, GM Crops अगर बनने लगेंगी तो जो लोकल वेराइटीज़ होंगी उनका इरोजन होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि फिर, अ, पब्लिक कंज्यूमर्स जो हैं वो GM Crops को ही प्रीफर करेंगे। तो इस तरीके से इसके अपने आप में बहुत सारे इफेक्ट्स जो है वो सामने आएंगे। हालांकि ये कंसर्न्स वैलिड हैं, इसके कोई प्रमाण भी हमारे पास नहीं है, क्योंकि ऐसा अभी तक कुछ हुआ नहीं है, ये सिर्फ अनुमान है कि ऐसी ऐसी चीज़ें हो सकती है, ह्यूमन बॉडी के अंदर टॉक्सिसिटी जनरेट हो सकती है, जहर फैल सकता है। तो अगर इस तरह की कोई चीज़ फ्यूचर में हुई, दस साल बाद हुई, पचास साल बाद हुई, तो फिर उस केस में हम क्या करेंगे, ये अपने आप में एक बहुत बड़ा सवाल है GM Crops के ऊपर। अब, अ, अर्थ समिट जो है, रियो अर्थ समिट 1992 की, उसमें एक एग्रीमेंट साइन हुआ था कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, और इंडिया ने इसे रेटिफाई किया है। और इसके तीन गोल थे, एक तो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को कंजर्व करना, दूसरा जो कंपोनेंट्स हैं नेचर के उन्हें सस्टेनेबली यूज़ करना, और तीसरा, fair and equitable sharing of the benefits arising out from the use of genetic resources. तो जेनेटिक रिसोर्सेज के यूज से जो भी हमें फायदे हो रहे हैं उन सबको शेयर करना। तो ये जो तीनों ऑब्जेक्टिव हैं इसको अगर हम फुलफिल करना चाहते हैं तो GM Crops भी उसके अंदर उसका एक पार्ट बनता है। लेकिन वहां पर उन्होंने कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाई थी। एक है कार्टेजना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी। ये प्रोटोकॉल हमको वो एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बताता है कि अगर एल एम ओज को ट्रांसफ़र किया जाता है तो उसकी हैंडलिंग जो है वो सेफ होनी चाहिए, उसके लिए क्या-क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए वो इस प्रोटोकॉल के अंदर डिफाइन की गई है। और, अ, लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स क्या होते हैं कि, अ, जो हम जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म देख रहे हैं उन्हीं का सबसेट होते हैं। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म जो है वो लाइव भी हो सकते हैं, डेड भी हो सकते हैं, लेकिन जब एल एम ओज की बात करेंगे तो वो डेड नहीं होंगे, वो सिर्फ लाइव होंगे। This is the only, uh, difference. और as a party to the protocol the first and foremost requirement is setting up a national biosafety regulatory framework. ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि इंडिया ने इसे रेटिफाई किया तो हमारे लिए ज़रूरी था कि हम एक नेशनल बायोसेफ्टी रेगुलेटरी फ्रेमवर्क को स्टैब्लिश करें जो कि इंडिया कर चुका है। और इनफैक्ट 1992 से पहले 1989 के अंदर ही इंडिया के अंदर इस तरह की गाइडलाइंस, अ, निकाली गई थी जो कि जेनेटिक रिसोर्सेज को हैंडल करता है। तो इसमें एक दूसरी चीज़ है Nagoya protocol on access and benefit sharing. It talks about, uh, the commitment towards the benefit sharing of the genetic resources, जो भी इंडिया को मीट करना जरूरी है because we are signatory to this, uh, protocol also. तो this is the way, uh, CBD, Cartagena, Nagoya protocols comes in picture with respect to genetically modified organisms. Now we talks about GM crops in India. तो सबसे पहली जो जीएम क्रॉप है उसकी अगर मैं बात करूं तो उसके पहले हमें ये जानना जरूरी है कि वो कौन से रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो GM Crops के ऊपर एप्लीकेबल होते हैं। तो जब भी कोई जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बनाया जाता है तो उसके लिए एनवायरनमेंट क्लियरेंस लेना पड़ता है। 1989 के कुछ गाइडलाइंस हैं उनके under, uh, which was created under the environment protection act of 1986। तो जैसा मैंने बताया अर्थ की, uh, जो, uh, रियो समिट है, अर्थ समिट है, उसके पहले से ही इंडिया के अंदर इस तरह की गाइडलाइंस एग्जिस्ट करती थी। लेकिन रियो समिट के आने के बाद फिर, uh, हमने एक जीईएसी करके, uh, कमेटी बनाई, जो committee ministry of environment forest and climate change के अंदर वर्क करती है, और ये कमेटी काम करती है, अ, इन जीएमओस को, अ, अप्रूवल देने का। The committee is responsible for appraisal of the proposals relating to the release of genetically engineered organisms and product into the environment or even the field trials. तो सिर्फ कमर्शियल प्रोडक्शन ही नहीं, फील्ड ट्रायल्स के लिए भी परमिशन लेनी पड़ती है। तो इंडिया में जो फर्स्ट जीएम क्रॉप है जिसको अप्रूवल दिया गया कमर्शियलाइजेशन का, उसका नाम है बीटी कॉटन। बीटी कॉटन के लिए जो टेक्नोलॉजी सीड यूज किए गए उनका नाम है बोलगार्ड 1।
जो कि मोनसेंटो नाम की कंपनी ने प्रोवाइड किए थे 2002 में, and they had pest resistance toward the pink bollworm, जो कि कॉटन की फसल को ख़राब कर देता है। और उसके बाद दो इसके साथ कुछ इश्यूज खड़े हो गए थे क्योंकि ये जो है रेजिस्टेंट क्रिएट हो गया था, पेस्ट रेजिस्टेंस क्रिएट हो गया था इसी के अंदर। मतलब जिस पेस्ट के लिए बीटी कॉटन में जीन्स को ट्रांसफ़र किया गया था एक बैक्टीरिया से, आप साइड में ये फिगर को देखिए, बेसिलस थुरिंजिएंसिस एक वो है ट्रेट है, जीन है, और इसको इंसर्ट किया गया क्रॉप के अंदर। तो इसकी वजह से क्या हुआ, अगर कोई पेस्ट इसे खाएगा तो वो मर जाएगा, दैट वाज द इफेक्ट। तो धीरे धीरे क्या होगा, ये पेस्ट इसको बार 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 जब खाने आएगा तो उसने इसके अंदर रेजिस्टेंस डेवलप कर लिया, तो फिर जो फसल है बीटी कॉटन की वो पूरी की पूरी फसल बर्बाद हो गई and many farmers started suicide. तो ये बीटी कॉटन के साइड इफेक्ट्स देखने को आए। तो फिर मोनसेंटो ने एक दूसरा वर्जन लॉन्च किया बोलगार्ड टू, उसके अंदर उन्होंने दो जीन्स यूज़ किए और उन्होंने ये कहा कि ये जो है पेस्ट रेजिस्टेंस इनका हाईली हाइपर एक्टिव है, इससे ज़्यादा लास्ट करेगा और लंबे सीजन तक चलेगा। और जो फिर सेकेंड टाइम उन्होंने बनाया उसमें वाटर इफिशिएंसी भी बहुत ज़्यादा थी। इस सीड को यूज़ करने के बाद कॉटन की फसल के लिए पानी भी कम यूज़ किया जाता था। तो बीटी कॉटन को उन्होंने finally second time BT cotton के सीड्स लॉन्च करके रेक्टिफाई कर दिया, बट स्टिल उसके बहुत सारे इश्यूज़ थे। इश्यूज़ ये थे कि जो फार्मर्स थे वो एमएनसी पे डिपेंडेंट हो गए पूरी तरीके से सीड्स के लिए, और इनकी एक बहुत बड़ी क्वालिटी होती है, सीड, सीड जो होते हैं, जीएम के जो सीड्स होते हैं ये सेल्फ टर्मिनेटिंग होते हैं, इन सीड से आगे कोई सीड पैदा नहीं किए जा सकते। तो फार्मर को हमेशा नए सीड लेने के लिए एक फैक्ट्री के पास जाना पड़ता है, सीड्स बहुत महंगे भी होते हैं। तो ये सारे कुछ कंसर्न्स हैं। और अगर हम इसके दूसरे हिस्से को देखें, इसके प्रॉस को देखें, तो उसमें सबसे बड़ी चीज़ है कि इंडिया को इसी बीटी कॉटन ने वर्ल्ड का हाईएस्ट कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्री बनाया और हमारे एक्सपोर्ट्स में भी बहुत सर्ज हुआ because of this BT cotton. Now जो बीटी कॉटन इशू है उसकी वजह से गवर्नमेंट uh, डर गई और इंस्पाइट ऑफ जीएसी ने अप्रूवल दिया बीटी ब्रिंजाल को, uh, लेकिन फिर भी उसे गवर्नमेंट ने होल्ड कर दिया 2009 में। तो कमेटी के अप्रूवल के बावजूद भी बीटी ब्रिंजाल जो है वो इंट्रोड्यूस नहीं किया जा सका। तो बीटी कॉटन एक चीज़ थी, फिर बीटी ब्रिंजाल आया और बीटी कॉटन एक कमर्शियल क्रॉप है, बीटी ब्रिंजाल फूड क्रॉप थी। तो अगर बीटी ब्रिंजाल परमिट हो जाता तो वो पहला जीएम फूड होता इंडिया का। लेकिन अभी चूंकि मस्टर्ड डीएमएच इलेवन को लेकर के डिबेट चल रही है, तो जो जीएम मस्टर्ड है that will be the first food crop of India which is grown using the genetically modified organism. ये uh, जो डी एम एच इलेवन है ये एक ट्रांसजेनिक क्रॉप है which is developed by the centre for genetic manipulation of crop plants at Delhi University. D U के एक सेंटर के अंदर ये जो है डेवलप किया गया है मस्टर्ड D M H eleven. GM की टाइमलाइंस को देखें इंडिया में तो एक पॉलिसी शिफ्ट और चेंज देखने को मिलता है। जो पहले गवर्नमेंट थी उन्होंने इसको सपोर्ट नहीं किया था, इसीलिए बीटी ब्रिंजाल को परमिशन नहीं मिली 2009 में। लेकिन मोदी गवर्नमेंट जो है वो डी जीएम फील्ड टेस्टिंग को सपोर्ट करती रही है and going by the food security of India they actually support GM crops now.
अब इसके अंदर तीन हमने देखे, एक तो है बीटी कॉटन। बीटी कॉटन भी अपना आप कंट्रोवर्सी में फंसा क्योंकि पेस्ट कंट्रोल जो है वो पॉसिबल नहीं हो पाया, रेजिस्टेंस डेवलप हो गया और उसकी वजह से फसल बर्बाद हो गई और फिर से नया सीड जो है वो इंट्रोड्यूस किया गया। देन बीटी ब्रिंजाल है, तो बीटी ब्रिंजाल को परमिशन ही नहीं दी गई और बीटी ब्रिंजाल जो है उसे वीटो करके उस समय के एनवायरनमेंट मिनिस्टर ने रोक लिया and they didn't allow BT brinjal to come into the market, उसका कमर्शियल यूज़ नहीं किया गया। और उसकी वजह से भी कंट्रोवर्सीज थी कि फूड सेफ्टी वगैरह जो है उनको लेकर के एक्टिविस्ट लोगों ने हंगामा मचाया था। देन बीटी मस्टर्ड की अगर बात करें तो उसमें फिर एडिबल ऑयल का जो हमारा इंपोर्ट बिल है वो बहुत ज़्यादा होता है और अगर हम बीटी मस्टर्ड बनाने लगेंगे, हम मस्टर्ड का प्रोडक्शन बहुत हाई करने लग जाएंगे तो हमारा ऑयल इंपोर्ट जो है बहुत रिड्यूस हो जाएगा। तो वो उसके लिए कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए जाते हैं इस तरीके से। और अगर हम हाइब्रिड सीड की बात करें तो बहुत ही लेबोरियस प्रोसेस होती है हाइब्रिड सीड्स को बनाना, और जो रेगुलेट सीड्स होते हैं उनको तो आप रीयूज़ कर सकते हो, लेकिन हाइब्रिड सीड के अंदर जैसा मैंने बताया सेल्फ टर्मिनेशन की प्रॉपर्टी होती है तो उनको रीयूज़ नहीं किया जा सकता। सीड्स जो है वो हर बार फार्मर्स को फैक्ट्री से और कंपनी से ही, एमएनसी जो है उससे ही खरीदने पड़ेंगे। तो जीएम मस्टर्ड के साथ जुड़े हुए बहुत सारे इश्यूज हैं, इसको पूरी तरीके से अपोज किया गया। पहले जीएम मस्टर्ड जो है उसे जी एक कमेटी ने पास कर दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इस अपोजिशन की वजह से उसके ऊपर कुछ स्टे लगाया और उनका ये भी कहना था कि फील्ड ट्रायल बहुत अच्छे से नहीं हुए, you have to do more testing. उसके बाद रिगरस टेस्टिंग हुई, उसे ग्रीन सिग्नल मिला, लेकिन फिर भी जीएम मस्टर्ड जो है अभी भी कमर्शियली इंडिया में अलाउ नहीं किया गया है। तो जीएम मस्टर्ड चीज़ क्या है उसको समझ लेते हैं। इसका नाम है D M H eleven Dhara mustard hybrid. इसे हाइब्रिड क्यों कह रहे हैं जबकि ये तो जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, तो हम इसे बीटी कॉटन और बीटी ब्रिंजाल की तरह नाम क्यों नहीं दे रहे हैं? तो इसका सबसे बड़ा कारण है कि ये जो सरसों का पौधा होता है, प्लांट होता है, इसके अंदर एक प्रक्रिया होती है जिसे कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन। मतलब इसी एक ही फ्लावर के अंदर मेल भी होता है और फीमेल भी होता है, तो दोनों आपस में ही पॉलिनेशन कर लेते हैं और ये अपने आप में फर्टिलाइजेशन करने की वजह से, इस पॉलिनेशन की वजह से जो फर्टिलाइजेशन होता है वो अपने आप में हो जाता है, तो क्रॉस पॉलिनेशन वहाँ पर पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो जब क्रॉस पॉलिनेशन नहीं हो पाएगा तो फिर आप हाइब्रिड वेराइटी क्रिएट इसके अंदर कर ही नहीं सकते हो। तो अगर आपको हाइब्रिड वैरायटी क्रिएट करनी है तो क्या करते हैं, दो प्लांट्स को लिया, एक के मेल को साइलेंट कर दिया और एक की फीमेल को साइलेंट कर दिया और फिर उन दोनों का पॉलिनेशन करवाया गया। उसके बाद जो उसकी ऑफस्प्रिंग आएगी वो ऑफस्प्रिंग जेनेटिकली मॉडिफाइड मानी जाएगी क्योंकि हमने मदर और फादर के जीन्स को मॉडिफाई किया है। हालांकि अगर इसको देखा जाए थ्योरेटिकली तो जो ऑफस्प्रिंग आएगी वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है ही नहीं, वो अपने आप में एक हाइब्रिड वैरायटी है, जो पेरेंट हैं वो जेनेटिकली मॉडिफाइड है।
तो ये जो है इस there is no natural hybridization system exist in the mustard, because of that we have to produce GM mustard. और इस जीएम मस्टर्ड की प्रोडक्टिविटी बहुत ज़्यादा होगी। साइंटिस्ट लोगों का मानना है कि अगर जीएम मस्टर्ड हमने प्रोड्यूस कर दिया तो ये 25 टू 30% जो है आपका यील्ड बढ़ा देगा। अभी जो, अ, देसी वैरायटी यूज़ होती है उसका नाम है वरुण, तो वरुण के कंपेरिजन में जो जीएम मस्टर्ड होगा उसका यील्ड 30% ज़्यादा होगा। दिल्ली यूनिवर्सिटी के सेंटर ने ये भी कहा है कि the problem could be addressed by crossing Indian mustard cultivators with, uh, Junceum lines of East European origin like early Heera और डोन्स्काजा। तो ये जो प्रॉब्लम है पॉलिनेशन वाली, इसको सॉल्व करने के लिए दो वेराइटीज़ के जीन्स चेंज करके उनको क्रॉस पॉलिनेट करवाया गया। उसमें एक वेराइटी है ईस्ट यूरोपियन ओरिजिन की और दूसरा है इंडिया का वरुण। तो इन दोनों को इनके कुछ जीन साइलेंस करके कुछ जीन एक्टिव रख के इनको हाई, अ, क्रॉस पॉलिनेशन करवा के इनका जो है हाइब्रिड, अ, वेराइटी क्रिएट की जाएगी। ये जो डी एम एच इलेवन है इसकी सबसे बड़ा एडवांटेज है कि ये हर्बिसाइड रेजिस्टेंट है। अगर, अ, क्रॉप खराब के पास कोई वीड्स डेवलप होते हैं, हर्ब्स डेवलप होते हैं, तो उनको कंट्रोल करने के लिए हर्बिसाइड यूज़ किए जाते हैं। for एग्जांपल एक हर्बिसाइड है ग्लूफोसिनेट, लेकिन ये हर्बिसाइड सिर्फ उस हर्ब्स को ही अफेक्ट नहीं करता है, सरसों के जो प्लांट्स होते हैं उनको भी अफेक्ट कर देता है। तो मस्टर्ड के सीड्स में भी इसके अंश आ जाते हैं। तो डी एम एच इलेवन जो है इस किससे रेजिस्टेंट रहेगा, इसकी वजह से क्या होगा कि, अ, जो, अ, हर्बिसाइड है जब उसका छिड़काव होगा तो वो सिर्फ वीड्स को ही मारेगा और स-, मस्टर्ड के जो सीड्स हैं, जो फ्लावर है, उनको कोई इफेक्ट नहीं होगा। और दूसरी एक चीज़ ये भी है कि अगर, अ, यहाँ पर टॉक्सिक सब्सटेंस जनरेट हो गया इस, अ, ग्लू-, ग्लूफोसिनेट से, कार्सिनोजन, तो वो कैंसर कॉज करता है और, अ, ये जो है हमारे लिए डेंजरस हो सकता है। लेकिन फिर वहाँ पर भी एक आर्ग्यूमेंट है कि हर्बिसाइड्स ना तो इतने सस्ते होते हैं कि उनको इतना इजीली एक्सेस किया जा सके, तो फिर कार्सिनोजन जो है वो बहुत बड़ी मात्रा में डेवलप नहीं होगा। फिर, अ, 2014-15 में अगर इंडिया का आप इंपोर्ट बिल देखेंगे ऑयल का तो वो बहुत ज़्यादा है, हैवीली हम लोग ऑयल इंपोर्ट करते हैं और अगर हम चाहते हैं इसको कट करना और डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ाना तो जीएम मस्टर्ड जो है इसके लिए एक बूंद साबित हो सकता है। UPSC प्रीलिम्स में कुछ क्वेश्चंस अपीयर हुए हैं इसी टॉपिक से। तो एक 2011 का क्वेश्चन है कि इसमें पूछा गया है कि बीटी ब्रिंजल जो है उसकी क्या कैरेक्टरिस्टिक थी, उसका क्या ऑब्जेक्टिव था उसे बनाने का। तो बीटी ब्रिंजल को बनाने का ऑब्जेक्टिव पेस्ट रेजिस्टेंस था, बीटी कॉटन के अंदर भी पेस्ट रेजिस्टेंट ही था। देन, uh, उसका सेकंड एक, uh, 2012 का एक क्वेश्चन है कि other than resistant to pest what are the prospects for which genetically engineered plants have been created. तो, uh, पेस्ट के रेजिस्टेंस के अलावा और क्या-क्या चीज़ें हैं जिनके लिए वो क्रिएट, uh, किए जाते हैं। तो इसमें एक ऑप्शन ये है कि to enable withstand drought, to increase the nutritive value of the produce, to enable them to grow and do photosynthesis in spaceship and space station. तो ये स्पेस शिप और स्पेस स्टेशन का तो कहीं कोई रोल है ही नहीं, तो तीसरा ऑप्शन जो है वो निकल जाता है। तो हम डी यहाँ से हटा देते हैं और फिर हम बी भी हटा देते हैं।
अब, अ, दो ऑप्शन बचते हैं, वन एंड टू दोनों जगह पर है। एक चौथी चीज़ है शेल्फ लाइफ, तो शेल्फ लाइफ भी इंक्रीज की जाती है जीएम, अ, ऑर्गेनिजम्स के अंदर, तो this is the option, uh, C will be the option for this. Then, uh, second एक और क्वेश्चन आता है 2013 का कि जो डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी है that allows genes to be transferred, तो किस तरीके से जीन्स का ट्रांसफर्ड होता है across the different species of the plant और from the animals to plant. Animals से प्लांट पर तो नहीं होता है, ठीक है, तो टू जो है वो तो हट जाता है, तो हम ये हटा देते हैं, फिर ये भी हटा देते हैं। The micro organisms higher organisms, तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हायर ऑर्गेनिज्म पे भी नहीं होता है, तो तीसरा वाला भी निकल जाता है, तो यहाँ से ये भी ऑप्शन निकल जाएँगे और फिर एक ऑप्शन बचेगा वन, तो वन ओनली इसका आंसर होगा, डिफरेंट स्पीशीज ऑफ प्लांट्स के अंदर जो है वो ट्रांसफर होता है। दूसरा एक क्वेश्चन है जेनेटिकली मॉडिफाइड मस्टर्ड से रिलेटेड, 2018 में आया था इसी साल के प्रीलिम्स में। पहला उसमें ऑप्शन दिया है कि it has the genes of a soil bacterium that gives the plant the property of pest resistance, यहाँ तक सही है, pest resistance to a wide variety of pest. अब देखिए ये वाइड वैरायटी ऑफ पेस्ट नहीं होता है, हमने अभी पेस्ट का नाम पढ़ा था यहाँ पर, ये है ग्लूफोसिनेट। ऐसे कुछ कुछ हर्बिसाइड्स हैं जिनके लिए रेजिस्टेंस होगा, वाइड वैरायटी के लिए नहीं होगा, मतलब बहुत ज़्यादा पेस्ट के लिए रेजिस्टेंस नहीं डेवलप हो सकता, तो वन जो है वो ऑप्शन जो है वो गलत हो जाता है, तो उस केस में हम ये निकाल देते हैं। अब बचता है थर्ड, थर्ड देखते हैं। GM mustard has been developed jointly by IRI and Punjab Agriculture University, ये तो हमने अभी देखा दिल्ली यूनिवर्सिटी की सेंटर ने डेवलप किया है, तो तीसरा ऑप्शन भी गलत हो गया, तो तीसरा निकल गया तो वैसे ही ऑप्शन जो है वो टू बच जाएगा, तो वन वहीं पर गलत हो जाएगा, तो answer will be two. The GM mustard the genes that allow the plant cross pollination and hybridization. अभी हमने देखा क्रॉस पॉलिनेशन और हाइब्रिडाइजेशन की प्रोसेस उसके अंदर कंप्लीट होती है, और जो पेरेंट होते हैं उनको जेनेटिकली मॉडिफाई करते हैं और ऑफस्प्रिंग को हाइब्रिड से प्रोड्यूस किया जाता है। देन, uh, एक और क्वेश्चन है 2018 का, ये भी काफ़ी रिलेटेड है। इसमें देखिए कि, uh, which of the following terms are, uh, matched कर, uh, प-, परफेक्टली, तो इनमें कौन सी जो टर्म्स है उनको उनके कंटेक्स्ट से मैच किया गया है। तो सबसे पहला है बेले टू एक्सपेरिमेंट। बेले टू एक्सपेरिमेंट जो है ये पार्टिकल फिजिक्स से रिलेटेड एक एक्सपेरिमेंट है, तो वन जो है वो गलत हो जाता है, लेकिन अगर आपको वन नहीं भी पता है तो आप छोड़ दीजिए। सेकंड पे आइए, blockchain technology, digital crypto currency, ये बहुत चर्चा में है, क्रिप्टो करेंसी जिसे हम बिटकॉइन कहते हैं, उसके अंदर ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज होती है, दिस वी मस्ट नो। तो टू जो है वो ऑप्शन है, तो ए हम हट निकाल देते हैं। उसके बाद तीसरा क्रिस्पर एंड कैस नाइन, ये पार्टिकल फिजिक्स से रिलेटेड नहीं है, जेनेटिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, तो तीसरा भी अगर चला जाता है तो फिर ये यहाँ से निकल गया, तो तीसरा अगर हट गया तो वैसे ही ऑप्शन जो है वो टू हो गया। तो आपको बेले टू एक्सपेरिमेंट नहीं भी पता है तो भी इसका आंसर आप जो है अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ये जो जेनेटिक इंजीनियरिंग वाला टॉपिक है ये बायोलॉजी के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और इनको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। You should not ignore science and technology, उससे अच्छे और डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं और कभी-कभी एक छोटे से ऑप्शन पता होने की वजह से पूरा आंसर सॉल्व हो जाता है। जैसे यहाँ पर देखिए, अगर आपको सिर्फ इतना पता है कि क्रिस्पर और कैस नाइन जो है जेनेटिक इंजीनियरिंग का टूल है, तो आपको ये दोनों नहीं भी पता है तो भी इसका आंसर जो है आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो this is the way the things are, uh, happen in UPSC prelims and mains में भी इक्वली इतना ही एप्लीकेबिलिटी होती है इस टॉपिक की। So please keep on watching my lecture series and thank you, keep on commenting. Thank you very much.